दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। एक बार फिर कोरोना देश और दुनिया पर संकट के तौर पर सामने आया है। उसका नया वेरिएंट दूसरे ढंग का खतरा हमारे सामने पेश कर रहा है और साथ ही साथ एक बड़ा सवाल भी हमारे सामने उसने पेश किया है कि क्या सिर्फ जो संपन्न देश हैं, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वह सिर्फ अपनी आबादी को बचाकर बाकी दुनिया को अपने भरोसे छोड़कर जिंदा रह पाएंगे या इस खतरे से निपट पाएंगे। जिस तरह से south africa, अफ्रीका से दूसरे ढंग का म्यूटेशन हमारे सामने आया है, जिसे लेकर बहुत गहन चर्चा है, वह एक बड़ा सवाल अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, कूटनीति के सामने पेश कर रहा है कि जो ग्लोबल सिटीजन है उसे बचाना सबकी चिंता का विषय होना चाहिए। इस मसले पर हम बात करने जा रहे हैं प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो नया वेरिएंट आया है ओमिक्रोन, इसने जिस तरह से सवाल पेश किया है, आखिर सबसे पहले कितना बड़ा खतरा यह दुनिया के लिए है, हमारे आपके लिए है?
इस वक्त बताना कितना बड़ा खतरा है, शायद थोड़ा ज़्यादा पहलकदमी हो जाएगी बिना जाने हुए पूरी चीज़। ये ज़रूर है कि एक नया वेरिएंट है जिसकी ट्रांसमिसिबिलिटी जो कहते हैं कि एक दूसरे से इन्फेक्ट होना, एक लगने की जो बीमारी है, इन्फेक्शंस की जो संभावना है, वो शायद बढ़ा है ओमिक्रोन वेरिएंट से।
मतलब एक के पास एक से दूसरे को लगने की जो बीमारी है,
क्या वो delta से ज़्यादा इन्फेक्शस है, देखने की बात है, क्योंकि delta भी इसी तरह अपना जगह हर जगह बना लिया है इस वक्त, और delta वेरिएंट डोमिनेंट वेरिएंट दुनिया में है। तो ओमिक्रोन क्या इसको उससे भी ज़्यादा ट्रांसमिसिबल होगा, अब इस वक्त वो बता नहीं पाएंगे। पर यह बात ज़रूर है कि south africa में जो देखने को मिल रहा है कि ओमिक्रोन की बढ़ोतरी वहाँ पर हुई है और काफ़ी नए लोगों में ओमिक्रोन वेरिएंट दिखाई पड़ रहा है। उसका दो वजह हो सकता है कि जो फोकस फोसाई है जो कहते हैं, जहाँ पर गुट कुछ लोगों की थी वहाँ पहले शुरू हुआ तो वहाँ काफ़ी लोग बीमार पड़ गए। इस तरह से ओमिक्रोन की बढ़ोतरी हुई है या ज़्यादा ट्रांसमिसिबल होने के नाते बढ़ोतरी हुई है, अभी भी हमको इंतज़ार करनी पड़ेगी। इस पे जो अजनबी चीज़ इस पे जो नज़र आ रही है, जिसके लिए लोगों की चिंता ज़्यादा बढ़ा है, कि ये है कि जो स्पाइक प्रोटीन कहते हैं, जिस, जिसकी, जिसके ज़रिए वो हमारा फेफड़ों में या सांस, सांस लेने वाली नाली में चिपकती है, जिसके वजह से इन्फेक्शन होता है हमें।
जी।
तो वो स्पाइक प्रोटीन में उसमें 30 म्यूटेशन देखने को मिल रहा है। पूरा 50 म्यूटेशन है दूसरे नस्लों से, 30 म्यूटेशन स्पाइक प्रोटीन में ही है और इतने एक साथ इतने सारे म्यूटेशन नॉर्मली देखने को नहीं मिलता है। इसका वजह क्या है मैं उसमें अलग आऊँगा, पर क्योंकि स्पाइक प्रोटीन पे ही हमारा चिंता रही है, इसीलिए वैक्सीन भी हमारा स्पाइक प्रोटीन को टारगेट करता है, इसीलिए हमारी जो और चीज़ें दवाइयाँ हैं वो उस स्पाइक प्रोटीन को टारगेट करता है। और स्पाइक प्रोटीन क्योंकि उस पर बदलाव अगर होते हैं तो हमारे वो फेफड़ों में और सांस श्वास सांस नाली में चिपकने की संभावना बढ़ने की भी आशंका है। तो इन सबों को देख सबको देखते हुए इस नस्ल पे ज़्यादा नज़र रखने की ज़रूरत है। नॉर्मली हमारा म्यूटेशन जो होता है दो तीन चार म्यूटेशन होता है, तो यहाँ पर इतने सारे इकट्ठा म्यूटेशन जो देखने को मिल, मिल रहा है, इसके लिए एक प्रश्न है कि कहाँ से आया है। तो दो वजह से हो सकता है, क्योंकि नॉर्मली एक नस्ल से दूसरे नस्ल में जो बदलते हैं तो इतने सारे म्यूटेशन नज़र नहीं आते। तो एक तो ये हो सकता है कि ये जिसको कहते हैं इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड कोई है, जैसे बीमारी उसमें लंबे अरसे के लिए रह गया है, कुछ ऐसे covid नाइन्टीन की बीमारी है कि एक साल तक चला है क्योंकि उनकी इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर है, तो वहाँ पर उस नस्ल की बार बार रेप्लिकेट होने के लिए शरीर के अंदर इस तरह के नस्लें होने की संभावना है।
जी।
और दूसरा है कि किसी जानवर से फिर हमारे अंदर आया हो, ये भी संभावना है कि हमने किसी जानवर को इन्फेक्ट किया और उस पे उसके अंदर ये बढ़ा, उसकी पॉपुलेशन हमसे अलग होती है और पॉपुलेशन बढ़ते बढ़ते फिर हमको ही रीइन्फेक्ट किया, इसकी भी संभावना हो सकती है। इसीलिए इस वक्त इस प्रश्न को अभी भी हमारे सामने रखना पड़ेगा, जवाब अभी नहीं है। जवाब जो मिल जाएगा कि ज़्यादा ट्रांसमिसिबल है एक नंबर, दूसरे नंबर क्या वैक्सीन या दवाई जो हम बना रहे हैं कितना कारगर होगी। जैसे हमारे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ है जो टोसिलिजुमैब जैसे दवाइयाँ हैं, तो वो भी एंटीबॉडी के आधार पे है, तो वो कितना कामयाब होंगे और वैक्सीन इतना कामयाब निकलेगी, ये भी सवाल है।
जी।
ये ज़रूर है वैक्सीन कुछ हद तक तो कामयाब होगी, कितनी दूर तक होगी नहीं होगी ये देखने की बात है।
जी। जी। इसी से जुड़ा हुआ सवाल प्रबीर ये है कि जो वैक्सीन है, हम अपने दर्शकों को भी दिखाएंगे कि जो वर्ल्ड मैप है वैक्सीन का, किन देशों में वैक्सीन कितनी आबादी तक पहुंचा है, कितनी आबादी पूरी तरह से कवर हुई है, बूस्टर वैक्सीन की बात है, और उस नक्शे में बहुत साफ दिखाई देता है कि अफ्रीका पूरा का पूरा छूटा हुआ है, वहाँ पर ध्यान नहीं गया और लंबे समय से तमाम वैज्ञानिक, तमाम लोग जो काम कर रहे थे वो इस बारे में बहुत गंभीर चिंता जता रहे थे कि जो विकसित देश हैं, जिनके पास पैसा है, वे तो अपनी आबादी के लिए खर्च कर रहे हैं, वैक्सीन दे रहे हैं, बूस्टर डोज की बात हो रही है, लेकिन जो हमें नक्शे में दिखाई दे रहा है, नक्शे में साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि अफ्रीका छूटा हुआ है और अफ्रीका के कुछ हिस्सों को आप अगर हटा दें तो बाकी जगह पे तो कहीं दो फीसदी वैक्सीनेशन है, कहीं एक फीसदी वैक्सीनेशन है, और वहीं से ये जो नया म्यूटेशन है यह आया है। इसका क्या संबंध है, ये हम कैसे देखें?
देखिए, इस पर कई विडंबनाएं हमारे सामने दिखती है। जैसे अपने मैप की जिक्र की, आप देखिए यहाँ पर अफ्रीका में, south africa में ये नस्ल पहली दिखाई पड़ी, तो बड़े तत्परता के साथ उन्होंने ये नस्ल को आइडेंटिफाई किया, सबको बताया। फल क्या हुआ, उन पर जो है इस वक्त बैन लग गई कि वहाँ से कोई आना जाना नहीं कर सकता। तो उनके तो हमने ये नज़रिया दिखाया, ये नहीं कहा कि आपको क्या चाहिए, हमने कहा आप जो है अलग रहिए। तो एक तो विडंबना ये है। दूसरी विडंबना जो है कि देखिए, जदुन उन बहुत सारे ऐसे देश पे अब बूस्टर डोज की बात हो रही है, बूस्टर डोज दी भी जा रही है, और जहाँ पर south africa में जो वहाँ पर एक उन्नत देश माना जाता है, उस पर छः परसेंट वैक्सीनेट या सात परसेंट पूरी वैक्सीनेशन हुई है, सात में, और, और करीब 20-25 प्रतिशत जो है उनको एक टीका लग चुका है।
हाँ, अधिकतम सात फीसदी दिखाई दे रहा है
तो मतलब उनकी प्रोटेक्शन बहुत ही कम है। और जैसे आपने जिक्र किया अफ्रीका, जिसकी पॉपुलेशन करीब हमारा बराबर ही है, पूरा अफ्रीका की पॉपुलेशन, तो वहाँ पर उनके कोई उस तरह से छोटा सा एक मुल्क मोरक्को को छोड़ के किसी के पास एक दो तीन परसेंट से ज़्यादा नहीं है। तो ये तो हकीकत है कि अफ्रीका को हमने छोड़ के रखा है, जबकि दो डोज ही सिर्फ नहीं, तीन डोज देने की भी बात हो रही है, तो बच्चों को देने की बात हो रही है उन्नत देश में, जैसे धनी देश जो है america हो, चाहे यूरोपियन यूनियन हो, चाहे यूके हो, इन जगहों पे तीन डोज की बात इस वक्त चल रही है, बूस्टर डोज दी जा रही है। हालांकि डब्ल्यू एच ओ बार बार कह चुका है कि अगर अफ्रीका को इस तरह से छोड़ रखेंगे तो यहाँ से नया नस्ल ज़रूर निकलेगा, और नया नस्ल अगर निकलेगा, जैसे कहते हैं ऑल बेट्स आर ऑफ, क्या होगा किसी को नहीं मालूम, क्योंकि नए सिरे से हमको देखना पड़ेगा इसके खिलाफ कौन सा वैक्सीन काम करेगा, इसके खिलाफ कौन सी दवाई काम करेगा, इस क्या इसके सामने हमारे पुराने जो हथियार थे सोशल फिजिकल डिस्टेंसिंग वगैरह, उससे काम चलेगा नहीं चलेगा। तो गेम जो है नया गेम शुरू हो जाएगा। और ये जो हमारी इस वक्त की गेम है जहाँ पर एक हिसाब से हम वैक्सीन के ज़रिए कुछ हद तक इसके ऊपर काबू पाए थे, तो वो बात ख़त्म हो जाएगी। दूसरी बात ये मत भूलना कि एंटी वैक्सीन कैंपेन इस वक्त काफ़ी जारी है, चाहे चाहे america हो चाहे यूरोपियन यूनियन हो, लोग कहते हैं हमारी सामान्य जनजीवन चलना चाहिए, भाड़ में जाए वैक्सीन, भाड़ में जाए दवाई, प्रिकॉशंस।
वैक्सीन, सारे प्रिकॉशंस।
और वैक्सीन लेने से लोग इनकार कर रहे हैं क्योंकि बहुतों को हमारे भी कुछ मित्र लोग हैं इसमें शामिल, जिनको लगता है कि सब कुछ षड्यंत्र है दुनिया दुनिया में। तो कुछ लोग तो जैसे america के हैं, कहते हैं हमारी आज़ादी छीनी जा रही है, कुछ लोग कहते हैं सब सरकारी षड्यंत्र है, हम इसको मानते नहीं, बड़ी फार्मा कंपनी के षड्यंत्र है तो इसको हम मानते नहीं है, ये सब covid नाइन्टीन तो है ही नहीं, वो ट्रंप और बोल्सोनारो की बात दोहराने लग गए हैं।
या बड़ी कंपनियों, बड़ी फार्मा कंपनियों का बिजनेस है,
तो ये बात भी सामने है। तो मेरे ख्याल से मुख्य चीज़ ये है कि एक पब्लिक हेल्थ को फिर सामने लाने की ज़रूरत है कि लोग ये समझें पब्लिक हेल्थ समाजवाद नहीं है, सबके हित में है। और सबका हित में कुछ चीज़ अगर करना है तो पूंजीवाद को रोकना है। अब आप सोच लीजिए, pfizer इसमें 35 बिलियन डॉलर की उसकी रेवेन्यू होगी, जिसका आधा मुनाफा होगा। तो इतना बड़ा मुनाफा pfizer में ज़िंदगी में नहीं बनाया जो इस साल बना रहा है। Biggest profit ever in Pfizer history ये बना रहा है। किसके ऊपर? लोगों की बीमारी पे। वैक्सीन के देने से इस इनको इतना पैसा मिल रहा है। तो एक इस बात को दोहरा दोहराने की ज़रूरत है कि ये हमारा हित और pfizer के हित एक नहीं है, परस्पर विरोधी है। वैक्सीन हमें दिया है, pfizer ने नहीं दिया। एक्चुअली जर्मन रिसर्च फार्म जो पैसा है सरकार से वो बायो एनटेक को गया था, उसका वैक्सीन सफल होने के बाद वो pfizer के साथ एग्रीमेंट करके pfizer उस वैक्सीन को हमारे हम, हमारे सामने बेच रहे हैं। तो ये pfizer की रिसर्च लेबोरेटरी से भी नहीं निकला है। तो इसी तरह मॉडर्ना का देख देखें, उस पर america सरकार की पूरी पैसा है ना, america की जन्मा जनता की पैसा इस पर लगी हुई है और उनसे बहुत मुनाफा ली जा रही है वैक्सीन बेच के। पर सबसे बड़ी बात यह है कि जिस दाम पे वो बेची जा रही है, ये दूसरे दुनिया का दूसरे मुल्कों को देना संभव नहीं है। जहाँ पर गरीब मुल्क है वो नहीं दे सकते। और इनका कहना ये है कि हम अपना मुनाफा हम कम कम नहीं करने वाले हैं।
कम नहीं करने वाले।
हमारा पूंजीवादी कंपनी है, पूंजी के लिए हम काम करते हैं, इसीलिए मुनाफा हम हमारे लिए अवसंभावी है, हमको लेना ही है। और भाड़ में जाए दुनिया की जनता, भाड़ में जाए पब्लिक हेल्थ।
जी।
और pfizer इस वक्त बहुत सारे शर्तें भी इन कंपनियों के प्रति, इन देशों के पास रख रहे हैं कि आप हमारे खिलाफ केस नहीं कर सकते, आप ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, और जब आप हमारे पास होगा तब आपको देंगे, और किसको कब देंगे हमारे हाथ पे है। और धनी मुल्कों को पहले दे रहे हैं क्योंकि वो पैसा ज़्यादा दे रहे हैं।
जी, और एक बार तो कम से कम साफ हो गई ओमिक्रोन से कि धनी और गरीब में अगर आप फ़र्क करेंगे तो अमीर के ऊपर फिर खतरा आएगा ही आएगा, तो सबको तो एक साथ देखना ही पड़ेगा, कम से कम
मैंने अमीर की अपने स्वार्थ में भी गरीब को कम से कम कैसे वैक्सीन मिले उसके बारे में सोचे।
गरीब को देखना ही पड़ेगा।
जैसे वो डब्ल्यू एच ओ के जो कहना है, बार बार ये कहा है Nobody is safe until everybody is safe.
जी। Everybody is safe.
तो ये बात दोहराने की ज़रूरत है।
प्रबीर, ये बताएं कि ये खतरा हमारे जैसे देश जो हैं उनके लिए कितना है, और जिस तरह से अभी ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस की बात है वह कितना प्रभावकारी है, और अंततः जो पूरा वैक्सीन वाला खेल है उसमें हम कहाँ प्लेस हैं अभी?
देखिए, साफ बात तो ये है कि ये ओमिक्रोन इस वक्त south africa में सिर्फ नहीं है, वहाँ से निकल चुका है बहुत पहले ही। जब तक हम इसके बारे में पता करके हम कह सकते हैं कि ये एक नया नस्ल है, तब तक वो निकल जाता है। ये हमारे पहले भी delta से हम देख चुके हैं। ये south africa बल्कि काफ़ी छानबीन करता है कि वेरिएंट्स कितने हैं। दूसरे मुल्कों में इतना छानबीन नहीं हो रहा, हमारे यहाँ भी इतना छानबीन नहीं हो रहा है जैसा लगता है कि south africa कर रहा है। और अभी जो खबर मिल रही है कि एम्स्टर्डम में एक हवाई जहाज़ गया 600 लोगों को लेके, उस पर 60 लोग covid नाइन्टीन के शिकार थे और उसमें से 13 मेरे ख्याल से लोग जो है ओमिक्रोन। तो मुझे नहीं लगता कि ओमिक्रोन को इस तरह से south africa में ही या अफ्रीका में सीमित कोई कर पाएगा, और ना कि ये कभी पहले भी हो चुका हुआ है। जब भी कोशिश किया गया नहीं हुआ। सिर्फ चीन ज़ीरो covid के रास्ते पे है और कोई उस रास्ते पे इस वक्त है नहीं, सबने छोड़ दिया है, क्योंकि इतना सख्ती से बॉर्डर से लेकर आपको जो कहते हैं आइसोलेट होना, उस फ्लाइट्स, फ्लाइट से अगर आ सकते हैं पर फ्लाइट्स पे आपको आइसोलेट क्वारंटीन में रहना पड़ेगा दो हफ्ते।
फ्लाइट्स को चेक करना।
तो इस तरह चीज़ें और कोई मुल्क नहीं कर रहा है। तो वो मेरे ख्याल से इसीलिए अगर ओमिक्रोन सचमुच ज़्यादा संक्रमणकारी है तो मेरे ख्याल से वो सबके सब मुल्कों में पहुंचेगा। तो उसको देखते हुए हमारे साम-, सामने जो है कि वैक्सीन बड़ी तेज़ी से बढ़ाने की ज़रूरत है, और इस वक्त दो दवाई कम से कम है जो कि बहुत जल्दी अगर दिया जाता है, ओरल मेडिसिन है, इंजेक्शन्स नहीं है, ओरल मेडिसिन है। रेमडेसिविर जो है वो इंजेक्शन है, इसीलिए आसानी से देना संभव नहीं है, ज़्यादा दाम भी है।
जी
पर जो ये दो दवाइयाँ हैं, मोलनुपिराविर है और एक दवाई है, तो ये दोनों दवाइयाँ बड़ा आसानी से दी जा सकती, और क्योंकि छोटे मॉलिक्यूल जिसे कहते हैं इसीलिए उसको बनाने का कोई दिक्कत नहीं है, बड़े पैमाने पे दुनिया में बन सकती है, बशर्ते उसकी पेटेंट अब तोड़े। और पेटेंट तोड़ने की क्षमता सबके कानून में है, डब्ल्यू टी ओ इसको परमिट करती है, करने की ज़रूरत है, और क्या कहते हैं विल होना चाहिए इसको करने के लिए।
जी, इच्छा शक्ति अगर दिखाए डब्ल्यू।
इच्छा शक्ति अगर है सरकार की, भारत सरकार ये इच्छा शक्ति दिखाएगी क्या, ये सवाल।
क्या दूसरे मुल्क इच्छा शक्ति दिखाएगी, ये सवाल है और ये सवाल का जवाब हमको सरकार से लेना पड़ेगा। वैक्सीन की जो बात है, हमारा आप जानते ही हैं, हम अपने आप को ग्लोबल फार्मेसी कहते हैं, पर इस बार हम चुक गए। हम दूसरे पे अभी तक वैक्सीन एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे, अभी शुरू किया है, शायद ओमिक्रोन बढ़ जाएगा तो फिर हम रोक देंगे। और हमारा वैक्सीन भी, कोवैक्सीन जो हमारा अपने अपना वैक्सीन कहते हैं, उसको भी हमने एक ही कंपनी को हमने दिया है, और जबकि पब्लिक सेक्टर से इसकी शोध और इसका बीज निकला तो उसको दूसरे कंपनियों को नहीं दिया। अभी तक सिर्फ एक ही कंपनी उसको बनाती है हिंदुस्तान में, और इसीलिए एक सीमित मात्रा में कोवैक्सीन मिल रहा है। ऑस्ट्रेजेनेका का जो पार्टनर है सीरम इंस्टीट्यूट, उसने काफ़ी इस हिसाब से हमको ज़्यादा वैक्सीन दिया है, पर दुनिया को हम सप्लाई करने से चुके, जबकि पब्लिक हेल्थ सरकार की मूलतः जिम्मेदारी है। और इसी नज़रिए से हमारी जो पूरे रिसर्च इंस्टीट्यूशंस वगैरह सेटअप किया गया था, इसीलिए था कि अगर इस जिम्मेदारी को पूरा करना है तो हमें सिर्फ निजी कंपनी पे भरोसा नहीं, हमें शोध करनी पड़ेगी पड़ेगी, नई दवाइयाँ निकालनी पड़ेगी, दूसरे कम जो दवाइयाँ मिल रही है उसकी कॉपीज़ निकालनी चाहिए और यहाँ पर बड़े पैमाने पे उसको उत्पादन करने की ज़रूरत है, जो क्षमता हमारे देश में है। पर उस तरह कोई कदम अभी तक तो देखने को नहीं मिल रहा है। वैक्सीन बड़े निराश किया है हम लोगों को कि अभी भी हमारे यहाँ वैक्सीन अभी मूलतः दो ही कंपनियां बना रही है। इतना कैपेसिटी रहने के बावजूद हमने उनको न कि हमने कैपिटल सपोर्ट दिया, लोन दिया, ताकि दूसरे वैक्सीन जो मार्केट में हैं इस वक्त, जैसे स्पुतनिक वी, वो वैक्सीन भी इस वक्त बड़े कम मात्रा में मिल रहा है। और यही एक निराशाजनक बात है कि जो हम फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड अपने आप को कहते हैं, सिर्फ अपना वैक्सीन कितना ले जाए उसी बात पे चिंता कर रहे हैं और किसी चीज़ पे हम और चिंता नहीं कर रहे।
जी, तो मुझे लगता है कि प्रबीर, ये बहुत ज़रूरी है और जिस तरह से दोबारा ओमिक्रोन हमारे सामने आया है, इसने कई सवालों को दोबारा रखा है, जो जन स्वास्थ्य की बात है कि आप निजी कंपनियों को नहीं सौंप सकते हैं और गरीब और अमीर के बीच यह वायरस फ़र्क नहीं करता। तो लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि ग्लोबल सिटीज़न के लिहाज से सारे देश सोचें कि सभी को बचाना है। नोबडी इज़ लेफ्ट बिहाइंड वाला जो नारा है वो जन स्वास्थ्य और कोरोना से लड़ाई में भी शामिल होना बेहद ज़रूरी है। uh, हमसे बात करने के लिए बहुत शुक्रिया। कोरोना संकट ने बहुत साफ कर दिया है कि अमीर गरीब, अमीर गरीब देश के भीतर कोई फ़र्क नहीं है। अगर गरीब देश पीड़ित होगा, अमीर देश की जान भी संकट में फंसेगी और इस पर एक राजनीतिक इच्छा शक्ति अंतर्राष्ट्रीय मंच पर, देश के मंच पर, हर जगह जाहिर होनी ज़रूरी है। इस पर हम बनाए रखेंगे अपनी पैनी नज़र। देखिए, लाइक करिए NewsClick. शुक्रिया।